बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, this is Saud and you are watching my YouTube channel Saud Solutions. आज के वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ solution of second year mathematics, paper है 2018 karachi board, और आज हम सेक्शन ए Mcqs सॉल्व करेंगे। और सेक्शन ए की हेडिंग नज़र आ रही है आपको, multiple choice questions. Question number 1 है choose the correct answers from the given options. तो पहले Mcqs की जानिब बढ़ते हैं। पहले Mcqs आपके पास चैप्टर नंबर 1 से लिया गया है और टॉपिक है लिमिट का। Limit x tends to 0 e की power x minus one over x किसके बराबर होता है? ये फॉर्मूला होता है कि limit x tends to 0 e की power x minus one over x जो है वो 1 के बराबर होता है। तो हम ऑप्शंस में देख लेते हैं 1 कहाँ पे लाई कर रहा है, तो ये थर्ड ऑप्शन में 1 लाई कर रहा है, तो हम इसको राइट टिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स में भी लिख देता हूँ 1। इसके बाद मैं अब Mcqs नंबर 2 की जाने बढ़ता हूँ। Mcqs नंबर 2 भी चैप्टर नंबर 1 से और लिमिट के टॉपिक से लिया गया है। ये सैंडविच थ्योरम की एक एप्लीकेशन दी गई है और limit x tends to 0 sine c x upon x. तो सैंडविच थ्योरम में जानते हैं कि साइन जो भी सेम एंगल होता है वही नीचे होना चाहिए। इस वक्त एंगल यहाँ पे क्या है, सी एक्स है, यहाँ पर क्या है, सिर्फ एक्स है। तो हमें जो है सी एक्स बनाने के लिए सी से मल्टीप्लाई डिवाइड करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ ऐसे, c multiply by limit x tends to 0 sine c x over c x, और जैसे ही साइन सेम एंगल बनेगा और नीचे भी वही सेम एंगल आ जाएगा, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 1 के बराबर हो जाएगी। तो इसका मतलब है यहाँ पे रहा सी मल्टीप्लाई बाय इसकी जगह रिजल्ट आ जाएगा 1, और सी को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे रिजल्ट क्या आ जाएगा, सी के बराबर आ जाएगा। अब इसको ऑप्शन में तलाश कर लें तो ये आपका लास्ट ऑप्शन होगा सी। तो यहाँ पे देखिए सी को राइट टिक कर दीजिए और यहाँ पे भी लिख दीजिए कि सी के बराबर है। Mcqs नंबर 2 सॉल्व हो गया। Mcqs नंबर 3 की जाने बढ़ रहे हैं हम। Mcqs नंबर 3 भी चैप्टर नंबर 1 से ही लिया गया है, और क्योंकि चैप्टर नंबर 1 का ताल्लुक है कैलकुलस का और टॉपिक है वो बेसिकली तौर पे, और कैलकुलस में जो पूछा जा रहा है the least upper bound L U B of एक सेट का लीस्ट अपर बाउंड आपने कैलकुलेट करना है या बताना है। तो कैलकुलस में लीस्ट अपर बाउंड किसी भी सेट की कौन सी वैल्यू कहलाती है? लीस्ट जब भी पूछा जाएगा इसका मतलब है हाईएस्ट वैल्यू की बात कर रहा है, यानी कि ग्रेटेस्ट वैल्यू की बात कर रहा है। अब आप देखें इसमें कौन से नंबर्स हैं जो कि सबसे हाईएस्ट हो सकते हैं, minus ten, minus five, eight, minus one upon three, fifteen और ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन इस सेट में सबसे ग्रेटेस्ट वैल्यू है, तो यही हमारा लीस्ट अपर बाउंड कहलाएगा। तो आप देखिए यहाँ पे ऑप्शंस में माइनस टेन, एट, फिफ्टीन और ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन को आप टिक कर दीजिए, ये आपका जो है आंसर हो जाएगा।
इस तरीके से Mcqs नंबर 3 भी हमने सॉल्व कर लिया है। और अब हम Mcqs नंबर 4 की जानिब बढ़ते हैं। Mcqs नंबर 4 हमसे पूछा गया है चैप्टर नंबर 2 से। इसमें पूछा जा रहा है the coordinates of the centroid of a triangle whose vertices are two comma eight, eight comma two and nine comma nine are. तो आप जानते हैं कि हमने सेंट्रॉइड का फॉर्मूला पढ़ा था कि तीनों कोऑर्डिनेट्स के एक्स कंपोनेंट को ऐड करके 3 से हम डिवाइड कर देते थे। तो अब देखिए सिंपल सा है रूल यहाँ पे, ये क्या है 2 प्लस 8 10, 10 प्लस 9 कितना हो जाएगा 19, 19 को 3 से डिवाइड करेंगे 19 बाई 3 हो जाएगा। फिर <coughs> वाई वाई कंपोनेंट को आपने ऐड करना है, 8 प्लस 2 10, 10 प्लस 9 19 बाई 3, तो एक्स की वैल्यू भी 19 बाई 3 आ गई और वाई की वैल्यू भी 19 बाई 3 आ गई। अब ऑप्शन में तलाश करें 3 कॉमा 4, 19 कॉमा 19, 19 अपॉन 3 और 19 अपॉन 3। इसका मतलब है हमारा राइट आंसर ये थर्ड ऑप्शन होगा। इसको मैं राइट टिक कर रहा हूं, ये मेरा आंसर हो जाएगा। इसके बाद आज का लास्ट Mcqs है Mcqs नंबर 5। ये पूछा जा रहा है, ये भी चैप्टर नंबर 2 से पूछा जा रहा है, the inclination of X axis is. Inclination कहते हैं एंगल को, तो एक्स एक्सिस का एंगल आपसे पूछा है कि क्या होगा, क्या 90 डिग्री होगा, 0 डिग्री होगा, 45 डिग्री होगा या 270 डिग्री होगा। तो यहां देख लेते हैं हम इसको रफली ड्रॉ करके। जो भी लाइन हॉरिजॉन्टल होती है जैसे एक्स एक्सिस, इसका एंगल जो है थीटा वो 0 डिग्री होता है हॉरिजॉन्टल लाइन का। तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास एक्स एक्सिस का जो इंक्लिनेशन यानी कि एंगल होगा वो क्या होगा, 0 डिग्री होगा। इसका ऑप्शन नंबर जो है वो, अ, सेकंड ऑप्शन राइट ऑप्शन है, इसको राइट टिक कर दीजिए, ये आपका आंसर हो जाएगा। स्टूडेंट इस लेक्चर को आप नोट डाउन कर लीजिए और मैक्सिमम ये तकरीबन तकरीबन थ्योरेटिकल और एक आध Mcqs जो है न्यूमेरिकल था, बाकी सब थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट था इसका और आसान से Mcqs पूछे गए। और उम्मीद करता हूँ कि ये, अ, जो Mcqs की वीडियो लेक्चर सीरीज़ है ये आपको इंशाअल्लाह ताला एग्ज़ाम में बहुत हेल्प करेगी। और मज़ीद वीडियोस के लिए आप देखते रहिएगा चैनल को, Saud Solutions को। इसको लाइक करें, इसको सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।